नमस्कार प्यारे साथियों, एक बिग अपडेट लेकर मैं आप सभी के सामने हाजिर हुआ हूं। बिहार शिक्षा भर्ती के बारे में हम बात कर रहे हैं कि जो फेज टू का हमारा एग्जाम के लिए आवेदन प्रक्रिया शुरू हो रही थी उसको कैंसिल कर दिया गया। हाँ जी, आपने सही सुना, तीन नवंबर से जो बोला गया था कि आवेदन की तिथि तीन नवंबर है, उसको यहां से आवेदन की तिथि को अभी रद्द कर दिया गया है। ऐसा क्यों हुआ है? ऐसा क्योंकि हमारी एग्जाम डेट भी हमें क्लियर कर दी गई थी कि एग्जाम तब से होंगे, ठीक है, दिसंबर से ही। पर ऐसा क्यों किया गया, चलिए सारी बातों पर चर्चा कर लेते हैं। एक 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 बातों को ध्यान से सुनिएगा। क्या दिया गया है, देखिए सबसे पहले कहा गया था कि जो बीपीएससी एग्जाम कराएगी टीयर टू का, उसकी जो आवेदन प्रक्रिया है, उन्होंने बोला था कि शुक्रवार से आवेदन की प्रक्रिया शुरू कर दी जाएगी। देखो इन्होंने साफ साफ यहां पे बोला गया था कि शुक्रवार से आवेदन की प्रक्रिया को शुरू कर दिया जाएगा और आवेदन की अंतिम तिथि चौदह नवंबर होगी। इन्होंने ये साफ साफ पहले बोल दिया गया था, पर इस चीज को रद्द कर दिया गया है। अब क्या बोला है, एक बार जो अपडेट आई है उस पर थोड़ा सा चर्चा कर लीजिएगा। इन्होंने देखो बोला था, क्या बोला था ध्यान रखिएगा कि six to eighth, nine to tenth और इलेवन ट्वेल्थ की जो आ, आवेदन प्रक्रिया है वो तीन तारीख तीन ग्यारह दो हजार तेईस से चौदह ग्यारह दो हजार तेईस तक होंगे ऑनलाइन आवेदन जो होंगे। और साथ ही साथ एग्जाम डेट भी क्लियर कर दी गई थी कि परीक्षा का आयोजन जो है सात बारह दो हजार तेईस। इन्होंने यह भी बोल दिया था कि आज जो इनकी परीक्षा होगी सात बारह यानी कि सात दिसंबर से होगी और दस दिसंबर तक एग्जाम होंगे। तो अब ये चीज तो हमें पहले भी क्लियर थी कि इसमें जो डेट है उसमें कुछ ना कुछ चेंज होगा, क्योंकि ये पहले ही बोल दिया था कि जो हमारी वैकेंसीज हैं वो सत्तर हजार हैं और एक लाख बीस हजार वैकेंसी पहले बोली गई थी, अब सत्तर हजार आई है, यानी कि जो चालीस हजार पेंडिंग में थी तो कुछ ना कुछ तो होगा और दिनांक में भी चेंज होगा, ये भी इन्होंने पहले बता दिया था। ठीक है, अब जो जो नया नोटिस आया उसमें क्या बोला गया एक बार ध्यान से सुन लीजिएगा। इसमें बोला गया है कि जो बीपीएससी का टीयर टू का आप एग्जाम की बात कर रहे हैं कि बिहार शिक्षा भर्ती के दूसरे चरण के लिए आवेदन की प्रक्रिया आज शुक्रवार से शुरू नहीं होगी। जो बोला गया था शुक्रवार से आपके आवेदन शुरू होंगे वो भी रद्द कर दिए गए हैं, रोक दिए गए हैं। क्यों, ध्यान रखिएगा, आगे सुनिएगा। शुक्रवार से नहीं होगी। बिहार लोक सेवा आयोग के सचिव रवि भूषण ने बताया कि सरकार से कुछ नया प्रस्ताव आने की उम्मीद है और जहां तक कि हम उम्मीद जता रहे हैं कि जो हमारी वैकेंसी सत्तर हजार बताई गई है कि इनमें जो सत्तर हजार बच्चे आवेदन करेंगे, फॉर्म फिल करेंगे, ठीक है, इस वैकेंसी पर, तो उसी पर अब एक लाख बीस हजार वैकेंसी आ सकती है। यह चर्चा अभी हो रही है। साथ ही साथ इन्होंने और क्या अपडेट दी है उसके बारे में पूरा जान लीजिएगा। इन्होंने यह भी कहा है कि शुक्रवार से तो नहीं होगी। बिहार लोक सेवा आयोग के सचिव रवि भूषण ने बताया कि सरकार इस पर कुछ नया प्रस्ताव लाने की कोई उम्मीद है, इसके बाद ही आवेदन की प्रक्रिया शुरू होगी। अभी कोई भी आवेदन नहीं प्रारंभ हुए हैं। जानकारी के अनुसार रिक्तियों की संख्या में बढ़ोतरी हो सकती है। वो भी यह बात कह रहे हैं कि जो हमारे आवेदन यानी कि चालीस हजार बात बीच में रह रही थी वो उन्हीं के ऊपर चर्चा हो रही, शायद वो बढ़ सकते हैं। शिक्षा विभाग से रिक्तियों से संबंधित स्पष्ट आदेश प्राप्त होने के बाद आवेदन की प्रक्रिया को शुरू कर दिया जाएगा। शिक्षा विभाग जैसे ही वैकेंसी की संख्या आयोग को भेजेगा, आपका जो टीयर टू का आवेदन जारी कर आवेदन प्रक्रिया शुरू कर दी जाएगी। यानी कि जैसे ही वहां से आयोग से इनके पास नोटिस आता है तुरंत ही आपका टीयर टू के आवेदन शुरू कर दिए जाएंगे। इन्होंने यह भी बोला है कि वैकेंसी बढ़कर एक लाख बीस हजार होने के आसार है, ये अभी अनुमान लगाया जा रहा है। मुख्यमंत्री नीतीश कुमार की ओर से गुरुवार को किए गए ऐलान के बाद नई शिक्षक भर्ती की वैकेंसी सत्तर हजार से बढ़कर एक लाख बीस हजार हो सकती है। पटना के गांधी मैदान में नियुक्ति पत्र वितरण कार्यक्रम के कार्यक्रम में सीएम नीतीश ने क्या बोला कि दो माह में एक लाख बीस हजार शिक्षकों की नई नियुक्ति की घोषणा की है। बहुत शानदार। उन्होंने एक लाख बीस हजार शिक्षकों की नियुक्ति के लिए शिक्षा विभाग को टास्क भी सौंप दिया है। बहुत तो अब आपको यह तो हो गया क्लियर कि जो हमारे आवेदन प्रक्रिया को रोका गया है वो सिर्फ और सिर्फ किस लिए है कि जो हमारी वैकेंसीज बढ़कर एक लाख बीस हजार होंगी, जिसमें हमारे एट टू टेंथ में कितने, एट टू, ठीक है, आपका आ, जो सिक्स टू एट है उसमें कितने होंगे, नाइन टेंथ में, इलेवन ट्वेल्थ, तो उस प्रक्रिया में थोड़ा टाइम लगेगा। तो आपको ज्यादा नहीं, आज या कल में ही अपडेट आ जाएगी, तो आप लोग परेशान ना हो, क्योंकि चुनाव सिर पर है, तो इस बात को आपको ध्यान रखना है कि जल्दी ही एग्जाम करा रहे हैं, ठीक है। आपको टाइम भी नहीं है इतना कि आपको कि भाई दो चार महीने मिल रहे हैं, सिर्फ एक महीने का टाइम आपको यहां पर मिल रहा है। आगे बात करें, इन्होंने यह भी साफ साफ बोला है कि अभी तक दूसरे चरण में मध्य वर्ग में जो टीचर्स की बात करें इकतीस हजार नौ सौ बयासी, माध्यमिक में अट्ठारह हजार आठ सौ अस्सी, उच्च माध्यमिक में अट्ठारह हजार आठ सौ तीस रिक्त पद यहां पर लगभग दिए गए हैं। अब पहले चरण की बची रिक्तियों को दूसरे चरण की रिक्तियों से जोड़ा जाएगा, यानी आगे जो अपडेट में कुछ जो नए पद आएंगे वो किस में ऐड होंगे, वो नए नोटिफिकेशन के द्वारा ही आपको पता चलेगा। तो मुझे जैसी जानकारी मिली, ठीक है, अभी अपडेट आई थी तो मैंने तुरंत आपको ये चीज बताई, और नई अपडेट जैसे ही आती है कि क्या बदलाव हुआ, कैसे कब से आवेदन होगा, क्या क्या, फिर मैं पूरी वीडियो डिटेल में लेकर आपके सामने हाजिर होऊंगा, ठीक है। और कुछ भी जानकारी आपको लेनी है तो आप मुझसे मिल सकते हैं। यहां पर यह भी वो क्या बताया गया है <clears throat> आ, ये तो वही आपकी जानकारी है कि जो बिहार के लिए टोटल, ये तो हमने कल बात कर ली थी इसके ऊपर कि कितनी वैकेंसी है, किसमें कितने हैं पद, ठीक है। अब ये बातें करेंगे कल, ठीक है। और अगर कोई भी जैसी नई अपडेट आती है मैं तुरंत आपके सामने रूबरू होऊंगा। Thank you, जय हिंद, नमस्कार।